बिना आटे और कॉन फ्लोर का बनाएं पालक का थिक सूप इसके लिए ली है मैंने 200 ग्राम पालक जिसे धोकर रख लिया है एक प्यास जिसे रफली चॉप कर लिया आदा इंच अद्रक का टुकड़ा और 4-5 कलिया लसुन की और साथ ही 4-5 पीस काजु के आईए बनाते हैं एक पॉट ले उसके अंदर एक कप पानी डाले जैसे ही पानी गरम हो उसमें अड़ करें भ्यास साथ ही डाले अद्रक और लसुन 4-5 काजु और पालक देखिए मैंने पालक को चौप भी नहीं किया आप धोकर ऐसे ही पालक को डाल सकते हैं एक चमच नमक एड़ करेंगे और इसे 2 मिनट के लिए उबलने देंगे ये पालक का सूप बहुत ही सिंपल है ये बिना आटे और बिना कॉन फ्लोर के बनाया जाएगा जो की हेल्दी भी है और टेस्टी भी सीरफ काजू ही डालने से हमारा पालक का सूप इतना थिक हो जाएगा कि वो क्रीम और स्पिनिट सूप बन जाएगा देखिए पालक पूरी तरह से उबल चुकी है अब हम गैस बन करेंगे और इसे बीट कर लेंगे आप मिक्सर ग्राइंडर में भी बीट कर सकते हैं मैं यहाँ पर हैंड ब्लैंडर की मदद से इसे बीट करूँगी जो पानी हमने बॉयल करने के लिए यूज किया था आप वो भी इसके अंदर आड़ कर दीजिए ताकि कोई भी न्यूट्रियंट्स हमारे हाथ से ना निकल जाएं देखे बीट होने के बाद ये कुछ ऐसा दिखेगा कितना थिक और क्रीमी अब आती है इसे दुबारा सौटे करने की बारी तो वही पैन में हम बटर एट करेंगे जैसे ही बटर मेल्ट होने लगे आप पालक की प्यूरी इसमें डाल दीजिए कंटिन्यूजले हिलाते जाएं और अब डालेंगे इसमें पौना कप दूद देखे पालक का कलर किस तरह से चेंज हो गया थोड़ा सा पानी भी आप आट कर सकते हैं जितना थिक आप रखना जाएं उतना कम पानी डालिए और जितना पतला रखना जाएं उतना जादा पानी डालिए जैसे जैसे इसमें बौइल आने लगे साथ में ही हम डाल देंगे आदा जमच काली मिर्च पावडर दो मिनट के लिए इसे अच्छे से उबालेंगे लेंगे हम एक बाउल और उसमें डालेंगे पालक का सूप और गार्णिश करेंगे इसे मलाई या क्रीम से मैंने यहाँ पर घर पर ही एक कोन तियार कर लिया और उसके अंदर फिटी हुई क्रीम डालके इसके उपर छोटे-छोटे हाट स्ट्रॉ कर दिये लग रहा है ना ये भी रेस्टोरेंट स्टाइल पालक का सूप तो सर्दियों में इंजॉय कीजिए बच्चों को भी पिलाए पोशक तत्वों से भरपूर क्रीम और स्पिनेच सूप जिनों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो जल से जल मेरा चैनल सब्सक्राइब करें स्टे टून फर दे नेक्स्ट वीडियो तिल देन बाबाई